और अगली खबर उत्तर प्रदेश के श्रावस्ती जनपद के थाना क्षेत्र इकौना इलाके के लालपुर खदरा से है, जहां पर पति पत्नी में आपसी कहासुनी के बाद पति की बिगड़ गई हालत, परिजनों ने पहुंचाया निजी साधन से इकौना अस्पताल। डॉक्टरों ने प्राथमिक उपचार के बाद युवक की हालत गंभीर बताते हुए मेडिकल कॉलेज बहराइच के लिए किया रेफर। आप सभी का Sabse Tez Khabar Shravasti चैनल में स्वागत है। चैनल को लाइक, शेयर एवं सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटी का बटन दबाना न भूलें, जिससे हर अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। खबर उत्तर प्रदेश के श्रावस्ती जनपद के थाना क्षेत्र इकौना इलाके के लालपुर खदरा से सामने आई है, जहां पर पति पत्नी का मामूली विवाद इस कदर बढ़ गया कि युवक की हालत बिगड़ गई। बताया जा रहा है 25 वर्षीय सुशील पुत्र घनश्याम, जो लालपुर खदरा का निवासी है, उसकी हालत बिगड़ी। ऐसे में उसके भाई करताराम ने उसे इकौना के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में लाकर भर्ती कराया, जहां पर डॉक्टरों ने प्राथमिक उपचार के बाद युवक की हालत गंभीर बताते हुए उसे जिला अस्पताल मेडिकल कॉलेज बहराइच के लिए रेफर किया। परिजन एम्बुलेंस की सहायता से उसे बहराइच लेकर रवाना हुए। इकौना थाना क्षेत्र के लालपुर खदरा गांव की घटना, जहां पर युवक की हालत बिगड़ी तो उसे परिजनों ने इकौना के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पहुंचाया। छोटी छोटी बात पर लोग अपना गुस्सा नियंत्रित नहीं कर पाते और आए दिन ऐसे ही मामले सामने आते हैं जिसमें कहीं लड़ाई झगड़ा तो कहीं मारपीट की घटनाएं भी सामने आती हैं। हालांकि यहां पर पति पत्नी के विवाद के बाद युवक की हालत बिगड़ी। 25 वर्षीय युवक सुशील की हालत जब ज़्यादा बिगड़ गई तो परिजनों से लेकर इकौना के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पहुंचे, जहां पर डॉक्टर ने प्राथमिक उपचार के बाद युवक की हालत बेहद नाजुक बताते हुए उसे मेडिकल कॉलेज बहराइच के लिए रेफर कर दिया। मौके पर आए परिजन उसे एम्बुलेंस की सहायता से लेकर बहराइच रवाना हुए। श्रावस्ती जनपद के इकौना सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र की तस्वीरें, जहां पर भाई को पहुंचाया गया। यहां पर प्राथमिक उपचार के बाद डॉक्टरों ने युवक सुशील की हालत गंभीर बताई और उसे बहराइच के लिए रेफर किया। मेडिकल कॉलेज बहराइच एम्बुलेंस की टीम लेकर उसे रवाना हुई। बृहस्पतिवार शाम यानी कि कल की घटनाएं बताई जा रही है, जब पति पत्नी के विवाद में युवक की हालत बिगड़ी और उसे इकौना के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पहुंचाया गया। यहां पर डॉक्टरों ने प्राथमिक उपचार के बाद युवक सुशील की हालत गंभीर बताते हुए उसे मेडिकल कॉलेज बहराइच के लिए रेफर किया। प्राथमिक उपचार के बाद उसे बहराइच भेजा गया। इकौना सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में प्राथमिक उपचार किया गया, जहां पर हालत में सुधार न होता देखकर डॉक्टरों ने उसे मेडिकल कॉलेज बहराइच के लिए रेफर किया।